अच्छा चलता हूँ दुआओं में याद रखना, मेरे जिक्र का जुबाबे सुवाद रखना, दिल के संदूकों में मेरे अच्छे काम रखना, त्थी तारों में भी मेरत सलाम रखना हाट नौमबर 2016, यह वो तारिक थी जब देश का हाएक इंसान हैरान रहे गया था, यह वो तारिक थी जब 1500 के नोट रद्दी के समान हो गये थे, जी हाँ हम बात कर रहे हैं नोट बंदी की, नोट बंदी एक ऐसा फेसला था जिसे मोधी सरकार ने काले धन पर नकेल कसने के ल होने पाएहे, इस मोगे पर हम सब्जी मार्केट में जानना चाहेंगे कि नोट बंदी ने किस अ सब्ची के मार्केट क Online जाणने does your ранइत रहां है ।ो हैं तो बताइए कि नोट बंदी के दोरान आपको किन परेसानियों के सामना करना पड़ा तक घृता लेकर भी उनको खुले की परेशानियों का सामना करना पड़ा इस वक्त हम मोजूद हैं यहां पर कुछ लेडी से हैं उनके से भी बात करना चाहेंगे कि नोडवंदी के दोरान आपको किन परेशानियों का सामना करना पड़ा इनका जो कहना है कि 2000 का जो नया नोड लागू किया गया था उसके कारण खुले की बहुत समस्या का सामना करना पड़ा था इनको और कहीं ना कहीं जो नोड बंदी के दोरान सबजी के रेट भी जो बड़े थे उसको भी लेकर दिक्कतों का सामना करना पड़ा अब अगले जो रहा के उन्टेश willen उनसे जानना चाहेंगे कि उन तो इनका भी यही कहना है कि 2000 का नोड जो जारी किया था मूरी सरकार ने उसमें खुले की जो समस्या एहम थी प्रमुक्ति अब हम यहाँ पर बात करेंगे एक और ग्रहाक से कि नोड बंदी के दोरान इनको किन दिक्कतों का सामना करना परा तो यहाँ पर ग्रहाकों का मानना है कि नोड बंदी जो लागू की गई थी उससे अभी भी मार्केट प्रभावित है और सब्जियों के दाम भी प्रभावित हो रहे हैं और सब्जियों के जो रेट हैं वह बहुत ज्यादा बड़े हुए हैं इसकी वजय से उन्हें जो रोज मर्रा की जिंदगी है उसमें जो सब्जी का उप्योग होता है वो प्रति दिन होता है लेकिन नोड बंदी से जो रेट में इजाफा हुआ है उससे उने दिक्कतों का स जब मेना की रिपे एंग